Welcome to Info Trade. तो साथियों, ये जो वैकेंसी निकल कर आई है बीपीसीएल की तरफ से वैकेंसी निकल कर आई है, जो भारत पेट्रोलियम है। अगर आपने आईटीआई करी हुई है तो ये बेसिकली वैकेंसी अप्रेंटिस की वैकेंसी है। तो अगर आप इसे समझ रहे हैं कि ये एक परमानेंट जॉब होने वाली है तो ये परमानेंट जॉब नहीं होगी। बट हाँ, अगर आपने आईटीआई करके डिप्लोमा किया हुआ है, जिसमें आप लेटरल एंट्री में एडमिशन लेते हैं, जैसे किसी ने फिटर से आईटीआई करी होगी तो डायरेक्ट डिप्लोमा करता है आपके मैकेनिकल ट्रेड से, तो आईटीआई प्लस आपका एक साल की आईटीआई, दो साल का आपका डिप्लोमा, तो उसको बोलते हैं लेटरल एंट्री। तो अगर आपने ये किया हुआ है तो हाँ, यहां से आप अप्रेंटिस का फॉर्म आप फिल कर सकते हैं। ओके, चलिए तो सीधे चलते हैं नोटिफिकेशन की तरफ। जैसे मैंने आपको बताया BPCL Bharat Petroleum Corporation Limited की तरफ से वैकेंसी आई है। कहां से? मुंबई महाराष्ट्र से निकल कर आई है। ठीक है, डेट का भी इसकी चौदह अट्ठारह दो हजार चौबीस की है। सबसे पहले अप्रेंटिस अप्रेंटिस की वैकेंसी मैं पहले बता देता हूं, यहाँ बहुत से स्टूडेंट को कंफ्यूजन रहेगा कि सर ये अप्रेंटिस की वैकेंसी है या ये आपकी कोई रेगुलर जॉब है, परमानेंट जॉब है। तो पहले बता दूं ये आपकी क्या है, क्या होने वाली है, ये आपकी अप्रेंटिस की वैकेंसी होने वाली है, अप्रेंटिस के एक्ट को। साथ ही साथ इसमें क्या मांगा गया है, अप्रेंटिस की ट्रेनिंग होनी चाहिए। किसके लिए भाई? एलिजिबल ग्रेजुएट इंजीनियरिंग और diploma non engineering graduate holder के लिए, और उसमें भी पास्ट होना चाहिए आपको कब, 2020, 21, 22, 23 और 24 में। ठीक है, और कौन सा एक्ट लगेगा? अप्रेंटिस एक्ट 1961 लगने वाला है। ठीक है बच्चे, चलिए तो आपको इस ईयर में ग्रेजुएट अप्रेंटिस करने का मौका मिलेगा। तो अगर आपने ग्रेजुएशन करी हुई है भाई, डिप्लोमा करा हुआ है, तो ये आपकी सारी ट्रेड है। ठीक है, बट अगर आपने आईटीआई करी हुई है, ठीक है, तो मैं आपको सॉरी आईटीआई करके अगर आपने लेटरल एंट्री में एडमिशन लिया हुआ है, कौन सा, जैसे इलेक्ट्रिकल हो गया, फिटर वाले मैकेनिकल वाले हो गए, तो यहाँ आईटीआई वाले कैंडिडेट अप्रेंटिस के लिए एलिजिबल होंगे। और यहाँ आपको कितने स्टाइपेंड मिलने वाला है भाई, आपको देख लीजिएगा, monthly establish establishment state of stipend इतना मिलने वाला है। ठीक है, कुछ इसमें आपको monthly government share of stipend भी होगा ये, और टोटल मंथली स्टाइपेंड जो होगा ये होगा एक साल की इसमें आपको ये जॉब होने वाली है। जॉब नहीं, बेसिकली अप्रेंटिस होने वाला है। ड्यूरेशन ऑफ ट्रेनिंग वन ईयर का होगा। लोकेशन कहाँ होगी आपकी, ठीक है, लोकेशन ऑफ ट्रेनिंग का होगा बीपीसीएल मुंबई, क्योंकि मुंबई की वैकेंसी है, यहाँ ये आपको मिलने वाला है। ठीक है, तो नॉन इंजीनियर जो होंगे तो आप सब ये देख लीजिएगा। मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन भाई कैटेगरी ए में आप ये देख लीजिएगा। ठीक है, ओके, मिनिमम क्वालिफिकेशन क्या होगा, तो इस फॉर्म को आप फिल कैसे कर सकते हैं, चलिए तो सबसे पहले देखते हैं फिल इसको आप कब कर सकते हैं, और फिल करने के लिए सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा, आपके जितने भी मार्क्स हो गए, कोई पेपर नहीं होगा। ठीक है, selection will be based on the marks obtained in respective discipline qualifying. तो जो आपने अपनी जब पढ़ाई के क्षेत्र में जब आपने डिग्री डिप्लोमा करा होगा, उसमें जो आपने मार्क्स गेन करे होंगे उसी के अकॉर्डिंग आपकी इसमें एक मेरिट लिस्ट बनने वाली है। ठीक है, चलिए तो फॉर्म फिल करेंगे आप, तो फॉर्म फिल कैसे करेंगे? ओके, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, स्टेप वन है भाई आपका, यहाँ पे जाके इस वेबसाइट पे जाके भाई आपको क्या करना है, ठीक है, यहाँ पे जाके आपको अपना सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करना है, उसके बाद स्टेप टू क्या होगा, लॉगिन करना है आपको इस वाली वेबसाइट पर, ठीक है। आपकी जो आईडी होगी वो ये वाली हो जाएगी, ये वाली कुछ ऐसे आईडी होगी, ये आपको सर्च करनी है, ये आपको बनानी पड़ेगी जो बन के भी आएगी। और उसके बाद सीधा तौर पर, उसके बाद सीधा तौर पे आपको जो आईडी निकल के आएगी ना, वो ऑनलाइन फॉर्म निकालना है और उस ऑनलाइन फॉर्म को आपको ऑफलाइन मोड में फिल करके इनके पते पर भेजना है, ठीक है। तो ये बात मैं आपको दोबारा बता देता हूं। सबसे पहले आप जो उनकी वेबसाइट है वहां जाके रजिस्ट्रेशन करेंगे, उससे प्रिंट आउट निकालेंगे, वो प्रिंट आउट अपने एजुकेशन क्वालिफिकेशन के सारे डॉक्यूमेंट्स ऑफलाइन मोड में इनके पते पर भेजने हैं। ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्टिंग डेट कब होगी भाई, चौदह आठ से होगी, और लास्ट डेट कब होगी आपकी, ठीक है, जो आपका ये रिफाइनरी होगा, ये आपका कोड होगा, तीस नौ दो हजार चौबीस होने वाली है। ओके बच्चे, तो यहां मैंने आपको बता दिया है। एड्रेस क्या होगा इसका, एड्रेस सारा इसमें ये वाला होने वाला है। Please note that relevant query and will be entered, ठीक है बच्चे। तो यहां से आप देख जाके इस फॉर्म को आप फिल कर सकते हैं। तो मैं पहले बता दे रहा हूं, वैकेंसी बहुत आएंगी, बट ये अभी अप्रेंटिस की वैकेंसी है, यहाँ से आप वैकेंसी करते हैं, फिल करते हैं, अप्रेंटिस करते हैं, तो अच्छा बेनिफिट मिलता है, क्योंकि यहाँ से भविष्य में जैसे हम देखते हैं एचएएल में अप्रेंटिस वाले बच्चों को प्रायोरिटी दी जाती है, तो हो सकता है कि भविष्य में भी यहाँ से जो अप्रेंटिस किए हुए उन्हें कुछ बेनिफिट मिल सके। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब की सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, and bye bye to all of you.